जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। गर्मियों में अगर आम की कोई रेसिपी ना खाई तो क्या खाई। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही यमी सी आम की आइसक्रीम। इससे पहले मैंने अपने चैनल पे और भी आइसक्रीम कुल्फ़ी की रेसिपी दी हुई है, प्लीज़ ज़रूर चेक कीजिएगा। यहाँ पर हमने फुल फैट मिल्क ले लिया है, हैवी बेस का बर्तन लिया है और इस दूध को हम गर्म करने के लिए रख देंगे। आधा लीटर दूध से हमारे दो मैंगो की बढ़िया सी आइसक्रीम बनके तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर जब हमारा दूध अच्छे से गर्म हो चुका है तब हम देखिए दो चम्मच शुगर का यूज़ कर रहे हैं। ये मैंने ब्राउन शुगर ली है और जब दूध अच्छे से उबल जाए तभी आप इसको डालें, ताकि जो दूध हमारा बनेगा ना वो बहुत ही अच्छा सा क्रीमी क्रीमी सा गाढ़ा गाढ़ा सा दूध बन के जो है आइसक्रीम के लिए तैयार होगा। और भी ऐसी रेसिपीज़ हैं जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, उन्हें आप ज़रूर चेक कीजिएगा। नो आइस वाली आइसक्रीम जो मैंने बनाई हुई है। अब यहाँ देखिए हमारा दूध काफ़ी अच्छे से गाढ़ा हो गया है, करीब आधी क्वांटिटी का। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कंडेंस मिल्क। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर है, वो भी मैं लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। घर में ही आप बहुत ही आसानी से कंडेंस मिल्क रेडी कर सकते हैं। तो देखिए दूध हमारा ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है, काफ़ी थिकनेस हो गई है। अब हम इसको यहीं पर स्टॉप कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए अच्छी थिकनेस है। अब इसमें हमें जो भी ड्राई फ्रूट डालने हैं अब उनको ले लेंगे और इनको हम छोटा-छोटा कट कर लेंगे। अब यहाँ ये हमारा मिश्रण ठंडा होगा, साथ ही हम इसके अंदर ये ड्राई फ्रूट डाल के छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हमने आम को जो है बीच में से थोड़ा खाली कर लिया है ताकि हम जो हमने आइसक्रीम के लिए मिक्सचर बनाया है इसको हम ऐड कर सकें। गुठली को अलग कर दिया और हमने साथ में थोड़ा सा इसका पल्प भी हटा दिया। पल्प को उसके साथ ही मिक्स करके इसे जमाने के लिए रख दिया। फ्रीज़र में बहुत बढ़िया से हमारी ये आइसक्रीम मैंगो की बन के हो गई तैयार। इसका छिलका हटा देंगे और इसकी गोल गोल स्लाइस कट कर लेंगे। पतली या मोटी आपकी अपनी पसंद है। आप इस तरीके से आप इसको कट कर लीजिए। बहुत ही टेस्टी लगती है ये आइसक्रीम। आप ज़रूर बनाइए, आपके घर मेहमान आए तब आप उन्हें ज़रूर खिलाइए। एकदम यूनिक सी रेसिपी है और जल्दी से बनने वाली है। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। तो लेकर आती हूँ अपनी नेक्स्ट रेसिपी, तब तक के लिए धन्यवाद।